Sam Bahadur जिसने हिला दी थी पाकिस्तान की नींद, आ गया ट्रेलर, छा गया vicky kaushal। नमस्ते दोस्तों, abhi flick discuss में फिर से स्वागत है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। vicky kaushal की much awaited movie Sam Bahadur का ट्रेलर रिलीज हो गया है। टीजर में उनके दमदार अवतार की झलक फैंस पहले से देख चुके हैं। अब ट्रेलर में विकी ने एक बार फिर अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया है। भारत के पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ के किरदार में उनसे नजर हटाना मुश्किल है। हर फ्रेम में वो जानदार लग रहे हैं। ट्रेलर में विकी की बॉडी लैंग्वेज, डायलॉग डिलीवरी और फील्ड मार्शल के रोल में उनका टशन आपको उनका एक बार फिर से फैन बना देगा। सैम मानेकशॉ के किरदार में उन्होंने खुद को पूरी तरह ढाल दिया है। अपने करियर में विकी ने अभी तक कई चैलेंजिंग रोल निभाए, मगर उनका ये किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। सोशल मीडिया पर ट्रेलर को पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है। यूजर्स एक्टर की तारीफों के पुल बांध रहे हैं। मेघना गुलजार के निर्देशन में बनी ये मूवी सैम मानेकशॉ की बायोपिक है। वो इंडियन के पहले फील्ड मार्शल थे। सैम ने 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध में मुख्य भूमिका निभाई थी। वो सैम ही थे जिनके बदौलत भारत ने जीत हासिल की थी। मूवी में फातिमा सना शेख, नीरज काबी, सानिया मल्होत्रा, जीशन आयूब अहम रोल में नजर आएंगे। ये फिल्म 1 दिसंबर 2023 को रिलीज होगी। sam bahadur को मेघना ने लंबी रिसर्च के साथ बनाया। इसे बनाने में 7 साल लगे हैं। बाप रे। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
Thank you for watching the video.